पिछले कुछ सालों में संसद की कार्यवाही लगातार हंगामे की भेंट चढ़ती रही। बुधवार को अनिश्चित काल के लिए स्थगित हुई संसद के शीतकालीन सत्र की कार्यवाही भी इससे इतर नहीं रही। टेलीकॉम लाइसेंस और स्पेक्ट्रम मामले में गठित जेपीसी की रिपोर्ट सदन के पटल पर रखे जाने, मुजफ्फरनगर राहत शिविरों में बच्चों की मौत का मामला, आंध्र प्रदेश के विभाजन और उस पर अविश्वास प्रस्ताव लाए जाने की मांग, महँगाई, कुछ प्रतिष्ठित माने जाने वाले लोगों के द्वारा कथित तौर पर किए गए यौन उत्पीड़न और अमेरिका में भारतीय राजनयिक के साथ दुर्व्यवहार जैसे मुद्दे शीतकालीन सत्र में दोनों ही सदनों में अधिकांश वक्त हंगामे की सबब बने और सदन की कार्यवाही बाधित हुई। सत्र के आरंभ में बारह बैठकें प्रस्तावित थी, लेकिन अफरा तफरी में सदन की कार्यवाही निर्धारित वक्त से दो दिन पहले ही अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दी गई। पंद्रहवीं Lok Sabha में 2010 के शीतकालीन सत्र के बाद ये सत्र दूसरा सबसे खराब सत्र रहा। Lok Sabha महज चार घंटे और इकतीस मिनट ही काम कर सकी, जो निर्धारित वक्त का महज छह फ़ीसद है, जबकि Rajya Sabha में तुलनात्मक रूप से कुछ बेहतर 11 घंटे और 24 मिनट काम हुआ, जो पूर्व निर्धारित वक्त का 19 फ़ीसद बैठता है। 12 कार्य दिवसों में से तीन कार्य दिवस दिवंगत सांसदों को श्रद्धांजलि की वजह से स्थगित हुई। पूर्व के सत्रों की तरह इस बार बर्बाद हुए वक्त की भरपाई की कोई कोशिश नहीं की गई। प्रश्नकाल के लिहाज से भी शीतकालीन सत्र कई सवाल छोड़ गया। दोनों ही सदनों में कुल 200 प्रश्नों के जवाब मौखिक रूप से दिए जाने थे, लेकिन Lok Sabha में हंगामे के बीच केवल सात सवालों के जवाब सरकार की ओर से दिए गए, जबकि Rajya Sabha में एक भी दिन प्रश्नकाल नहीं हो पाया। विधेयकों के मामले में भी सरकार ने सात नए विधेयक पेश करने की योजना इस सत्र के लिए बनाई थी, जिसमें से दो पर चर्चा कर उसे पारित कराया जाना था, लेकिन इन सात में से मात्र तीन विधेयक ही पेश किए जा सके और किसी को भी पारित नहीं कराया जा सका। हालाँकि शुरुआती योजना से परे तीन अन्य बिल सदन में पेश किया गया। दोनों सदनों में योजना के मुताबिक पारित कराए जाने वाले उनतीस विधेयकों में से सिर्फ़ एक बिल लोकपाल और लोकायुक्त विधेयक को ही पारित कराया जा सका। हालाँकि Lok Sabha में एक अन्य बिल भी पारित किया गया। सदन को अनिश्चित काल के लिए स्थगित करने के बाद दोनों ही सदनों के समक्ष अब 126 बिल लंबित है, जिसमें से बहत्तर Lok Sabha में और चौवन Rajya Sabha में है। प्राइवेट मेंबर की कार्यवाही के मामले में भी इस बार Lok Sabha में कोई काम नहीं हुआ। सदन की कार्यवाही में व्यवधान पैदा करने के लिए सत्ता पक्ष जहाँ विपक्ष को जिम्मेदार मानता है, वहीं विपक्ष इसके लिए सत्ता पक्ष को जिम्मेदार बताता है।
से भारतीय जनता पार्टी निरंतर उकसावे की कार्यवाही करती रही है। कानून बन न पाए, उनको अमल में न ला पाए और फिर सरकार को दोषी बनाए, ये उनकी रणनीति का एक सोचा समझा हिस्सा था।
That in spite of decisive defeat by the people in the recently uh, four state elections, the Congress has not learned lesson. Maybe the people are waiting, waiting for the final farewell of the Congress party.
हालाँकि शीतकालीन सत्र कई मायने में ऐतिहासिक साबित हुआ। तकरीबन 45 सालों से लंबित लोकपाल विधेयक को आनन फानन में दोनों ही सदनों में पारित कराया गया। हालाँकि भ्रष्टाचार से निपटने के मुद्दे पर सरकार की ओर से प्रस्तावित चार अन्य विधेयक अब भी सदन के समक्ष पड़े हैं। सरकार भले ही इन मुद्दों के निपटारे के लिए सदन के दोबारा बुलाए जा सकने के तर्क दे रही हो, लेकिन दो दिन पूर्व ही सदन को अनिश्चित काल के लिए स्थगित किए जाने की कार्यवाही पर सरकार के मंशा पर भी सवालिया निशान लगे हैं। संदीप झा के साथ कुमार आलोक, DD News, दिल्ली।